नमस्कार मित्रों, हम आचार्य Dharmendra guruji आप सभी का प्यार और ज्योतिषी में स्वागत करते हैं। आज हम आपको बता रहे हैं माघी पूर्णिमा। ये माघ मास का जो पूर्णमासी है, ये पंद्रह तारीख को रात्रि नौ बजकर बीस मिनट बीस मिनट पर ये लग रहा है और सोलह तारीख को ये रात्रि दस बजे तक ये पूर्णमासी रहेंगे। जो भी स्त्री या जो भी व्यक्ति अगर माघी पूर्णमासी का उपवास करना चाहते हैं, व्रत रखना चाहते हैं, वो पंद्रह तारीख को भी रख सकते हैं। और स्नान दान का काम जो है, आप सोलह तारीख को आप सुबह छः बजे से लेकर के, सुबह छः बजे से लेकर के दो बजे दिन तक आप स्नान दान का काम कर सकते हैं। कहा गया है माघी पूर्णमासी में जो भी Ganga asnan करते हैं या नदी का स्नान करता है, नदी में स्नान करता है, तो उनके साल भर जितने भी आप पाप किए हैं वो सारे पापों को खत्म करता है गंगा मैया। बहता पानी गंगा मैया सभी पापों को एक साथ ले जा करके समुद्र में दहा दे, समुद्र में ले जा करके उसे मिला देते हैं। जानते हैं ये हमारा शरीर पांच तत्व से बना हुआ है। पांचों तत्व जिस दिन हम लोगों का शरीर खत्म होता है, ये पांचों तत्व पांचों चीज़ में मिल जाता है। हवा में, अग्नि में, मिट्टी में, जल में, ये पांच, ये पांचों तत्व में जो है ये मिल जाते हैं। अग्नि में जल के वो अग्नि बन जाते हैं, हवा में मिल करके उड़ जाते हैं, मिट्टी में मिल जाते हैं, मिट्टी से फिर पानी में चले जाते हैं। पांच तत्व है ये। हम अगर यदि अपना पाप कर्म को खत्म करें, पुण्य को आगे बढ़ाएं, तो पूर्णमासी को आप जो है Ganga asnan अवश्य करें। और जो भी प्रेमी या प्रेमिका, अगर उसकी प्रेमी या उसकी प्रेमिका बिल्कुल अलग हो रहा है, आपका कहना नहीं मान रहा है, तो आप जाकर के Ganga asnan करें। और Ganga asnan करने, करने के बाद आप गंगा जी में थोड़ी सी तिल और अरवा चावल, अरत अरवा चावल, अक्षत जिसको बोलते हैं, अक्षत और थोड़ी सी तिल गंगा मैया को दहाएं। अक्षत से शुक्र ग्रह ठीक होगा, तिल से केतु ग्रह ठीक होगा, शनि ग्रह ठीक होगा। वो जो है जैसे ही उसमें बहाइएगा, बहाते समय आप गंगा मैया को बोलिएगा, हे गंगा मैया, आप मेरे पाप को खत्म करें, मेरे शुक्र ग्रह को मजबूत करें और जो है आप हमें हमारे प्रेमी को या हमारा प्रेमिका को हमारे साथ लाएं, वो हमारा सिवा और किसी को भी ना जाने, किसी को भी ना देखे। हम हमारे दिल में उनकी बास हो, उसके दिल में हम बास हो।
ऐसा बोल करके आप गंगा जी में दहा दीजिए और बोलिए, हे गंगा मैया, आप कृपा करें। ऐसा करने से आपका प्यार आपको मिलेगा। अगर यदि आप कुछ और खास करना चाहते हैं, प्यार को तुरंत पहना चाहते हैं, प्यार को सात जन्म तक एक साथ रखना चाहते हैं, तो आप जो है किसी Ganga asnan के बाद किसी भी देवी मंदिर में जा कर के आप सुहाग का जितना भी सामान होता है, साड़ी, साया, ब्लाउज, चूड़ी, लहठी, अलता, सिंदूर, जो भी होता है, सुहाग का सारा सेट जा कर के किसी भी देवी मंदिर में जा कर के उनके चरण के पास रख करके और देवी से जो भी देवी के पास आप चढ़ाइएगा, काली, दुर्गा, सरस्वती, जिन जिस जिन भी देवी को आप चढ़ाइएगा, उनको बोलिएगा, हे माता आप कृपा करें, मेरे प्रेमी या मेरे प्रेमिका को एक साथ करें, हमसे अलग ना करें, क्योंकि वही मेरा जीवन है, वही मेरा सारा अंग है, अगर वो ना रहेगा तो कौन रहेगा। ऐसा बोल करके देवी माँ को आप अर्पित करें। माँ जैसे ही आपका सुहाग का सारा सामान स्वीकार करेंगे, वैसे ही आपका प्यार आपके साथ होगा। आप यकीन मानिए, करके देखिए। कल अगर यदि आप 16 तारीख को ये काम अगर यदि आप सुबह 6 बजे से लेकर के 2 बजे के अंदर करते हैं, सोच लीजिए आपका प्यार आपसे कभी अलग नहीं होगा। आप यकीन मानिए, विश्वास करके, माता के प्रति विश्वास कर करके तो आप ऐसा कीजिए, आपका अवश्य लाभ होगा। विश्वास कीजिएगा तभी आपको कोई फल प्राप्त होगा, अगर विश्वास नहीं कीजिएगा आपको एक भी फल प्राप्त नहीं होगा। विश्वास पे ही सारा जीवन है, विश्वास नहीं तो कुछ नहीं। अपना प्यार में कभी भी प्रीवियस लाइफ ना बताएं, पैसों का आदान प्रदान ना करें, कभी भी दुखी ना होए, कभी भी आप अपने आप में उल्टी सीधी बात ना, नेगेटिव थिंकिंग ना लाएं, किसी पंडित, किसी फकीर, किसी मुल्ला, किसी तांत्रिक, किसी मांत्रिक के पास मत जाएं। अपना काम अपने से करने का कोशिश करें, क्योंकि अपना काम यदि अपने से करते हैं तो आपका काम स्वयं पूरा होता है। और एक बार अगर यदि आप एक काम को पूरा करते हैं, बार बार चेष्टा होगा। अगर दूसरे से करवाते हैं तो वो आपको जो है एक दिन कर देगा, दूसरा दिन अगर यदि वो नहीं रहेगा तो आपका काम फिर कौन करेगा। इसलिए अपना काम खुद से करने का चेष्टा करें, खुद से सीखें, खुद से अपने आप में विश्वास जगाएं, क्योंकि जैसे हम हैं वैसे आप भी हैं। हमारे जैसा ज्ञान आपके अंदर में भी है, भगवान आप भी हैं, आप भी एक प्रधानमंत्री का निर्माण करते हैं, आप भी देश को चलाते हैं, आप भी घर को चलाते हैं, आप भी समाज को चलाते हैं, समाज में आपकी भी इज्जत हो, ऐसा यदि चाहते हैं तो आप ऐसा कीजिए, आपका अवश्य ही लाभ होगा। अगर यदि आप तिल का दान यदि करते हैं मंदिर में तो भी आपका लाभ होगा। अगर तिल का लड्डू, तिल का लड्डू, तिल का लड्डू अगर यदि दान करते हैं तो भी लाभ होगा। इस दिन कहा गया, इस दिन तिल का लड्डू का दान सबसे महादान होता है। तिल का लड्डू भी दान कर सकते हैं इस दिन, आपको अथाह लाभ होगा। अगर आप मेरे चैनल में नया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब कीजिएगा तो मैंने इस तरह का वीडियो प्रत्येक दिन आप तक पहुंचाते हैं। अगर सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो एक वीडियो एक दिन देखिएगा, दूसरा दिन आप नहीं देख पाइएगा और उल्टा पुल्टा वीडियो देखिएगा जो कि आपका जीवन का कल्याण नहीं होगा। मैं आपके जीवन के कल्याण के लिए हम हैं। कहा गया जो जोरी आसमान में बनती है उसका सीधा रिपेयरिंग सेंटर प्यार और ज्योतिषी है। तो आपके प्यार को जिताने के लिए हम हैं, आपके प्यार से मिलाने के लिए हम हैं। आप भरोसा कीजिए, इंतज़ार कीजिए, विश्वास कीजिए, सच्चा प्यार कीजिए तो ही आपका प्यार मिलेगा, अन्यथा नहीं मिलेगा। वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपना ख्याल खुद को रखिए। काहे आपका शरीर सबसे मूल्यवान शरीर है, अपना शरीर का ख्याल स्वयं रखिए। जय माँ काली, आप सभी का मनोकामना पूर्ण हो। ओम नमः शिवाय। जय गंगा मैया।